नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. यूपी में जाटों के बाद गुर्जरों ने भी बीजेपी को सबक सिखाने का ऐलान कर दिया है। ठाकुर सम्राट योगी आदित्यनाथ इतिहास के साथ होशियारी करने के चक्कर में बुरी तरह से फंस गए हैं। ऐलान हुआ है कि महंत जी गुर्जर सम्राट के साथ खिलवाड़ के मामले में गुर्जरों से माफी मांगे, नहीं तो चुनाव में आपको अपना रंग हम दिखा देंगे। मामला इतना बढ़ गया है कि सरकार ने मीरापुर के विधायक अवतार सिंह भड़ाना समेत साढ़े छह सौ लोगों पर मुकदमा करवा दिया। आप पूछेंगे, ठाकुर सम्राट ने गुर्जर सम्राट के साथ किया क्या है? बताते हैं। दरअसल ठाकुर आदित्यनाथ ने जाट बनाम गुर्जर राजपूत करने की कोशिश की थी और इसके लिए गौतम बुद्ध नगर के दादरी में गुर्जर सम्राट मिहिर भोज की एक विशाल प्रतिमा लगवाई। सम्राट मिहिर भोज पर कुछ राजपूत भी दावा करते हैं और गुर्जर तो खैर जमाने से करते ही हैं। इतिहास की किताबें भी मिहिर भोज को गुर्जर ही बताती हैं। 22 सितंबर 2021 को योगी आदित्यनाथ मिहिर भोज पीजी कॉलेज में अनावरण करने के लिए खुद दादरी पहुंचे थे, लेकिन ऐसा कांड हुआ कि कॉलेज को छावनी में बदलकर अनावरण कराना पड़ा। लेकिन बताते हैं कि योगी जी ने दोनों में घालमेल करने के चक्कर में ऐन वक्त पर शिला पट्टिका से गुर्जर हटा दिया। मतलब जब मूर्ति का अनावरण हुआ तो गुर्जर सम्राट मिहिर भोज की जगह केवल सम्राट मिहिर भोज लिखा हुआ था। इसके बाद तो गुर्जरों के तन बदन में आग लग गई। अब देखिए कि 22 सितंबर से ही मिहिर भोज की मूर्ति पुलिस के पहरे में खड़ी है। ठाकुरों को खुश करने के चक्कर में योगी आदित्यनाथ ने गुर्जरों को ऐसा नाराज कर दिया है कि पंचायतें होने लगी हैं, जीने मरने की कस्में खाई जाने लगी हैं। इतवार यानी 26 सितंबर के दिन मिहिर भोज कॉलेज में गुर्जरों ने पंचायत बुला ली, जहां मिहिर भोज की मूर्ति लगाई गई है वहीं पर। लेकिन कॉलेज को जाने वाली हर सड़क पर इतनी पुलिस तैनात कर दी गई थी कि वहां कोई पहुंच ही नहीं सका। इसलिए अचानक पंचायत के लिए पहुंचे गुर्जर समाज के लोग चिटेहरा गांव के मंदिर पहुंच गए और वहीं धरना देकर बैठ गए। पुलिस देखती रह गई और सुबह 11 बजे पंचायत शुरू हो गई। 200 से ज्यादा लोगों की गिरफ्तारी के बावजूद 20,000 से ज्यादा लोग गुर्जर पंचायत में पहुंच गए। दोपहर 3 बजे तक पंचायत चलती रही और प्रस्ताव पास किया गया कि सरकार 10 दिन के भीतर मिहिर भोज की मूर्ति के शिलापट पर सम्राट से पहले गुर्जर लिखवाए। इसके बाद मूर्ति का फिर से अनावरण होगा और अगर सरकार ऐसा नहीं करती तो समाज के लोग खुद ही शिलापट पर गुर्जर सम्राट मिहिर भोज लिख देंगे और मूर्ति को गंगा जल से नहलाएंगे।
गंगा जल से नहलाने का मतलब यह हुआ कि योगी आदित्यनाथ के छूने से मूर्ति अपवित्र हो गई है और गुर्जर समाज इसे फिर से पवित्र करना चाहता है। लेकिन पंचायत का अगला प्रस्ताव ऐसा हाहाकारी है कि योगी आदित्यनाथ ने कभी कल्पना में भी नहीं सोचा होगा। गुर्जर समाज ने कहा कि समाज के भाजपा प्रतिनिधियों की मिलीभगत से मिहिर भोज के नाम के आगे से गुर्जर हटा दिया गया। यह पूरे गुर्जर समाज का अपमान है और समाज इसे बर्दाश्त नहीं करेगा। इसके बाद गुर्जरों ने प्रस्ताव पारित किया कि सम्राट मिहिर भोज के नाम के आगे से गुर्जर हटाने के लिए योगी आदित्यनाथ को माफी मांगनी होगी, वो भी सार्वजनिक तौर पर खुलेआम, कि सम्राट मिहिर भोज के नाम के पहले गुर्जर न लगाकर हमसे भूल हुई है, मैं इसके लिए माफी मांगता हूं। और अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो गुर्जर चुनाव में बीजेपी का बहिष्कार करेंगे। जो भयावह है वो ये कि पंचायत ने केवल योगी आदित्यनाथ ही नहीं, जिले में भाजपा के सभी जनप्रतिनिधियों से सार्वजनिक माफी की मांग की है। और अगर सरकार ने गुर्जरों की मांगे नहीं मानी तो समाज 2022 के विधानसभा चुनाव में भाजपा का बहिष्कार करेगा। राष्ट्रीय स्तर पर महापंचायत कर देश में गुर्जर स्वाभिमान यात्रा निकाली जाएगी और केवल यूपी चुनाव ही नहीं, 2022 के बाद होने वाले हर चुनाव में भाजपा का बहिष्कार करेगा समाज। आगे की रूपरेखा तय करने के लिए गुर्जरों ने इक्यावन सदस्यीय गुर्जर स्वाभिमान समिति का गठन भी कर लिया है। समिति की अगली बैठक 2 अक्टूबर को रखी गई है। ग्रेटर नोएडा के परी चौक पर होने वाली इस बैठक में हरियाणा, राजस्थान, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, शामली, मेरठ, बुलंदशहर और गौतम बुद्ध नगर के गुर्जर नेता शामिल होने वाले हैं। अब सवाल है कि भाजपा किसका किसका बहिष्कार झेलेगी। जाट पहले से भाजपा के खिलाफ हैं, मुसलमान हैं ही, दलितों में भी वैसा असर नहीं रहा और अब गुर्जर भी खिलाफ होते जा रहे हैं। और गुर्जरों के खिलाफ होने का असर केवल यूपी पर नहीं पड़ेगा, इससे ज्यादा हरियाणा में पड़ेगा, राजस्थान में पड़ेगा, मध्य प्रदेश में पड़ेगा, दिल्ली में पड़ेगा। हालात की गंभीरता का अंदाजा इसी से लगाइए कि पंचायत खत्म होने के बाद पुलिस तीन बसों में भरकर गुर्जर नेताओं को सूरजपुर पुलिस लाइन ले आई, लेकिन गुर्जरों ने वहां भी पंचायत शुरू कर दी। अभी तक जितने भी गुर्जर आंदोलन हुए, यह गौर करने वाली बात है, उसमें महिलाओं के न शामिल होने की परंपरा रही है, लेकिन पहली बार इस रूढ़ी को तोड़ते हुए बड़ी संख्या में महिलाएं भी पंचायत में पहुंची। कई महिलाओं की गिरफ्तारी भी हुई। ममता भाटी के नेतृत्व में आई इन महिलाओं ने कहा कि भाजपा जिस तरह से देश चला रही है उसका हर कदम पर हम विरोध करने वाले हैं।
दरअसल सम्राट_मिहिर_भोज की मूर्ति के आगे गुर्जर न लगाने का मामला यूपी चुनाव में इलाके का समीकरण बदल सकता है। गुर्जर वैसे तो पारंपरिक तौर पर भाजपा के वोटर रहे हैं, लेकिन इस मामले ने उन्हें खिलाफ खड़ा कर दिया है। यूपी में विपक्ष के सारे नेता इसका फायदा उठाने में अभी से जुट गए हैं। अखिलेश यादव ने ट्वीट किया, इतिहास में पढ़ाया गया है कि सम्राट_मिहिर_भोज गुर्जर प्रतिहार थे, भाजपाइयों ने उनकी जाति बदल दी, निंदनीय। छलवश भाजपा स्थापित ऐतिहासिक तथ्यों को जानबूझकर छेड़छाड़ व सामाजिक विघटन करे किसी एक पक्ष को अपनी तरफ कर रही है। मायावती ने लिखा, मुख्यमंत्री ने गुर्जर शब्द की हटी हुई स्थिति में प्रतिमा का अनावरण किया है। इससे गुर्जर समाज की भावनाओं को ठेस पहुंची। साथ ही गुर्जर समाज के इतिहास के साथ छेड़छाड़ करना अति निंदनीय है। वहीं प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष शिवपाल यादव ने लिखा, यह दुखद दुर्भाग्यपूर्ण है कि ऐतिहासिक तथ्यों के साथ छल व छेड़छाड़ कर लोक चेतना में स्थापित गुर्जर प्रतिहार वंश के महान सम्राट_मिहिर_भोज की पहचान बदलने की पहल की जा रही है। समाज को बांटने वाली चेष्टा का समर्थन नहीं किया जा सकता। अब इसे लेकर भाजपा के भीतर ही घमासान मचा हुआ है। ऐन चुनाव से पहले उसका सारा गणित बिगड़ता चला जा रहा है। चालाक बनने की कोशिश में योगी आदित्यनाथ ऐसी ऐसी गलतियां कर रहे हैं जिसमें भाजपा बुरी तरह फंसती जा रही है। इधर दादरी में पंचायत चल रही थी और उधर लखनऊ में मंत्रिमंडल का विस्तार चल रहा था। सात नए मंत्रियों को शामिल किया गया है। खबर थी कि गौतम बुद्ध नगर से भी एक विधायक को मंत्री बनाया जाएगा इस बार। दादरी के गुर्जर विधायक तेजपाल नागर की बड़ी चर्चा थी, उनके कार्यकर्ताओं ने मिठाई भी बांट दी थी। लेकिन कहते हैं कि मिहिर भोज की मूर्ति पर उठे विवाद को न संभाल पाने से नाराज आदित्यनाथ ने उन्हें अंतिम वक्त में किनारे कर दिया। अब गुर्जर समाज कह रहा है कि ऐसे गुर्जर नेताओं को हम सबक सिखाएंगे जिन्होंने समाज के साथ भीतरघात किया है। मतलब चुनाव से पहले पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक एक करके सारे पासे भाजपा के हाथ से फिसलते जा रहे हैं। अगर यही हाल रहा तो इस इलाके से भाजपा कहीं उजाड़ न हो जाए। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने आर्टिकल 19 इंडिया को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लीजिए। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब और फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज पर जाइए और फॉलो कर लीजिए, लाइक दबा दीजिए। कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा, लाइक जरूर कीजिए। नमस्कार।